नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारी कोई वीडियो के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त Sandeep Swami और आप देख रहे हैं helping hand help for betterment. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं sewayojan portal के बारे में, किस तरह से आपके लिए ये उपयोगी होने वाला है। वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस, पूरी जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों जिस पोर्टल की हम बात करने वाले हैं वो गवर्नमेंट का ही एक पोर्टल है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आने के बाद में आप गवर्नमेंट की जितनी भी जॉब्स आती है, चाहे वो परमानेंट जॉब हो या फिर वो टेम्परेरी हो या संविदा पे हो, उन सभी की डिटेल आप यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जितने भी प्राइवेट कंपनीज है जो हायरिंग करती है अपने जॉब के लिए कंपनियों में, उसको भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे उनको आप सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट की तरफ से रोज़गार मेले लगाए जाते हैं उसके थ्रू भी आप यहाँ पे जॉब है उसको सर्च कर सकते हैं। इसका ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिया गया है। अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर जॉब सर्च करना चाहते हैं, जैसे कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर आप सर्च करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, जहाँ पे आपको समस्त विभाग है वो दिए गए हैं। जिस भी डिपार्टमेंट के अंदर आप जॉब सर्च करना चाहते हैं इस लिस्ट के अंदर से आप उस डिपार्टमेंट को सर्च करेंगे। यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी डिपार्टमेंट गवर्नमेंट के दिए गए हैं, जहाँ से आप जॉब है उसको सर्च कर सकते हैं। डिपार्टमेंट को सर्च करने के बाद में आपको यहाँ पे भर्ती का जो प्रकार है वो आपको देखना है, स्थायी भर्ती चाहिए या फिर संविदा पे भर्ती चाहिए, वो आप यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करते ही उस डिपार्टमेंट से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसी आई हुई है वो सारी वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वैकेंसी कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, कितने पद आए हुए हैं, कौन से डिपार्टमेंट में है, इसकी फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है, इसकी पूरी डिटेल जो विज्ञप्ति इसकी आती है इसको भी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आप जैसे जैसे स्क्रॉल करोगे इस डिपार्टमेंट से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसी है आपको यहाँ पे जितने भी पेज है सबके अंदर देखने को मिल जाती है। आप यहाँ पे डायरेक्टली जिस भी पेज पर विजिट करना चाहते हैं उस पेज को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप उस पेज का नंबर यहाँ पे लिख के भी सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी भी विज्ञप्ति को पढ़ना है तो इसके लिए आपको यहाँ पे विज्ञप्ति विवरण आवेदन करें के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं उसकी जो विज्ञप्ति है आपको यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाती है। आपको सिंपली इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ इस तरह से आपकी जो विज्ञप्ति है आपके सामने आ जाती है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितने टोटल पद है, इसकी जो अंतिम तिथि क्या है वो आपको बता दिया जाता है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो है समस्त वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे इसका प्रिंट निकालना है तो आप यहाँ पे विज्ञप्ति को डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे विज्ञप्ति जब डाउनलोड कर लेते हैं इसके बाद में अगर इसके लिए आपको आवेदन करना है तो आवेदन करें का एक ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आता है, जहाँ पे आपको जॉब सीकर का ऑप्शन है उसको रहने देना है।
उसके बाद में आपको अपना आईडी पासवर्ड है वो लगा के यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो यहाँ पे न्यू यूज़र साइनअप का एक ऑप्शन दिया गया है, उस पर आप क्लिक करके अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जॉब सीकर का ऑप्शन ही रहने देना है। उसके बाद में आपका अपना नाम आपको यहाँ पे लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, ईमेल आईडी लिखना है, आपके अकॉर्डिंग कोई भी एक यूज़र आईडी आपको यहाँ पे रख लेनी है, पासवर्ड आपके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सेट कर देना है। उसके बाद में नीचे एक कैप्चा कोड दिया गया है वो आपको एंटर करके सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपका जो अकाउंट है यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है। उसके बाद में आपको ओ टी पी भेजे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी के ऊपर एक ओ टी पी आता है जो कि आपको यहाँ पे एंटर करना रहेगा। उसके बाद में आपको प्रविष्ट करें के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट होने के बाद में आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपने जो भी यूज़र आईडी बनाई थी वो आपको यहाँ पे एंटर करनी है, आपका पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना है, कैप्चा कोड एंटर करके सबमिट कर देना है। जब फर्स्ट टाइम आप यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपकी जो प्रोफाइल है वो यहाँ पे इनकम्प्लीट होती है। तो इस कंडीशन के अंदर आपको यहाँ पे आपकी प्रोफाइल है उसको कंप्लीट करना रहेगा। आपकी बेसिक डिटेल है, आपकी educational डिटेल है, आपकी जो फिजिकल डिटेल है, आपका जो कौशल है, आपकी जो एक्सपीरियंस की डिटेल है, सारी डिटेल आपको यहाँ पे अपलोड करनी रहेंगी। यहाँ पे टोटल नौ स्टेप के अंदर आपकी डिटेल है वो यहाँ पे अपलोड होगी। फर्स्ट डिटेल के अंदर आपकी पर्सनल डिटेल यहाँ पे अपलोड होगी। सेकंड के अंदर आपका जो कम्युनिकेशन एड्रेस से रिलेटेड डिटेल है वो आपकी यहाँ पे अपलोड होने वाली है। इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। सिंपली आपको ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, वहाँ पे आपकी डिटेल हिंदी या इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर है आपको यहाँ पे मेंशन करनी रहेगी। जिस भी डिस्ट्रिक्ट के आप रहने वाले हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम आप यहाँ पे एंटर करेंगे, आपकी जो पहचान आईडी है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे, आपकी फोटोग्राफ आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। उसके बाद में आपको यहाँ पे सुरक्षित करें के ऑप्शन पे क्लिक करते रहना है। तो आपके यहाँ पे जैसे जैसे स्टेप्स कंप्लीट होते हैं वैसे वैसे आपके जो भी स्टेप आपने कंप्लीट किए हैं, जिस भी स्टेप के अंदर आपने अपनी डिटेल एंटर कर दी है वो स्टेप आपका यहाँ पे ग्रीन कलर का हो जाता है, जहाँ पे पहले रेड कलर का दिखाई दे रहा था। तो इस तरह से आपको टोटली स्टेप ये है वो कंप्लीट करने हैं। टोटल स्टेप कंप्लीट होने के बाद सारे स्टेप आपके वन टू नाइन सारे ग्रीन कलर के हो जाते हैं। अगर आप किसी भी स्टेप को नहीं भरते हैं तो वो रेड कलर का रहता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद में नौकरी के लिए आवेदन करें के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप यहाँ पे जिस भी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे आपकी उसके जो भी प्रोफाइल आपने एडिट की है उसी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग ही आपके सामने वो जॉब है वो प्रेफर करने वाला है। तो आप सिंपली आवेदन करें के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने उस डिपार्टमेंट से रिलेटेड सारी जॉब है वो आ जाती है। जिस भी जॉब के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं उस जॉब को आप यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद में आप यहाँ पे उसके ऊपर नीचे आपको आवेदन करें का एक ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे ही आप आवेदन करें के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे वहाँ से आप इसका आवेदन डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं।
तो दोस्तों sewayojan portal से संबंधित ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो को LIKE कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप यूं ही हमारे से जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।